ताज़ा तरीन सच्ची और प्रमाणिक खबरों के लिए अभी Subscribe करें NS NOW.
Uttar Pradesh के सभी सम्मानित शिक्षा मित्रों को नमस्कार। मैं सत्यम दुबे, श्री राजू दास महाराज शिक्षा मित्र उत्थान मंच की तरफ से आज दिनांक 23 सितंबर 2021 को आप सभी के समक्ष एक महत्वपूर्ण ऑडियो प्रेषित कर रहा हूं। साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के शिक्षा मित्रों के भविष्य को सुरक्षित एवं संरक्षित कराने के लिए अयोध्या हनुमानगढ़ी के पूज्य महंत संत शिरोमणि श्री राजू दास जी महाराज के नेतृत्व में हमारी टीम निरंतर एक वर्षों से एक सही दिशा में सार्थक प्रयास करती आ रही है। साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के शिक्षा मित्रों का भविष्य जल्द से जल्द सुरक्षित एवं संरक्षित हो एवं पाँच हजार हमारे जो मृतक शिक्षा मित्र आज हमारे बीच नहीं हैं, उनकी आत्मा की शांति के लिए एक विशाल महायज्ञ का कार्यक्रम अयोध्या की धरती पर रखा गया है। साथियों, समय हमारे पास बहुत कम है। उत्तर प्रदेश के एक एक आम शिक्षा मित्रों से मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप सभी लोग अयोध्या के यज्ञ की तैयारी करिए। 16 अक्टूबर से लेकर 21 अक्टूबर तक चलने वाला यह महायज्ञ बहुत ही आपके लिए लाभदायक एवं निर्णायक होने जा रहा है, क्योंकि साथियों अब आपके पास समय नहीं है और यही आपके लिए अंतिम, आखिरी एवं निर्णायक लड़ाई होने जा रही है। और इसी महायज्ञ को देखते हुए आदरणीय महाराज जी ने अपने प्रयास में इतनी तेजी लाई है जिसका कोई जवाब नहीं। लगातार वो माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ इस विषय पर चर्चा परिचर्चा करते हुए राज्य सरकार से लेकर केंद्र तक अपनी मैसेज को पहुंचाने में सफल हो रहे हैं। और साथियों, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि माननीय माननीय महाराज जी आपके विषय को लेकर आज पुनः माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ गोरखपुर में मौजूद हैं। साथियों, ऐसे में आप सभी हमारे राजू दास शिक्षा मित्र उत्थान मंच के जितने जिला अध्यक्ष हैं, जितने ब्लॉक अध्यक्ष हैं, आप सभी लोगों से मैं कहना चाहता हूं कि 25 तारीख को अयोध्या में महाराज जी के द्वारा एक अहम बैठक आप लोगों के लिए रखा गया है, जिसमें मंच से जुड़े सभी जिला अध्यक्ष, सभी ब्लॉक अध्यक्ष का आना अति अनिवार्य है। और मैं प्रदेश के सभी आम शिक्षा मित्रों से कहना चाहता हूं, साथियों, आप सभी लोगों के लिए महाराज जी के टीम से जनपदों में जो जिला अध्यक्ष बनाए गए हैं, जो ब्लॉक अध्यक्ष बनाए गए हैं, उनसे आप लोग जुड़कर अयोध्या के कार्यक्रम की तैयारी कीजिए और पूरे तन मन धन के साथ हमारे पदाधिकारियों का सहयोग भी कीजिए। साथियों, इसी क्रम में एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि हमारे टीम को आपके पूर्व अन्य संगठनों की तरफ से मैसेज भी आया है कि ये सभी लोग जो है आ, हमारा समर्थन कर रहे हैं। मैं आप लोगों के समक्ष इन सभी लोगों के समर्थन को दिल से सहज स्वीकार भी करता हूं, क्योंकि साथियों, हमारे टीम का मकसद है कि उत्तर प्रदेश के शिक्षा मित्रों का भला हो। हमारा मकसद राजनीति करना नहीं है, परंतु ऐसे में कुछ हमारे अन्य जनपदों से जो हमारे पास रिपोर्टिंग भी आई है वह भी एक शोचनीय विषय है, क्योंकि लोग समर्थन तो कर रहे हैं लेकिन समर्थन के पीछे कहीं ना कहीं एक कूटनीतिक साजिश भी कर रहे हैं। उसकी पूरी रिपोर्ट हमारे पास आई है। इवन महाराज जी ने आज हमारे पास खुद फ़ोन करके बोला है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो दूसरे ढंग से बात कर रहे हैं, उनकी बातों से लग रहा है कि ये लोग शिक्षा मित्रों का हित कम राजनीति ज़्यादा चाहते हैं। तो साथियों, मैं प्रदेश के सभी जिले अपने आम शिक्षा मित्रों से कहना चाहता हूं कि आप सभी लोग ऐसे लोगों से सावधान होकर आदरणीय महाराज जी की टीम से बनाए गए जितने जिला अध्यक्ष हैं उनका समर्थन कीजिए, उनका सहयोग कीजिए, क्योंकि हमारी टीम का एकमात्र लक्ष्य है कि एक ईमानदारी के साथ जैसे अभी तक आपकी लड़ाई को लड़ा गया है वैसे अंत तक लड़कर आप सभी लोगों को सफलता दिलाया जाए। हमारी टीम का मकसद राजनीति करना नहीं है। इसीलिए मैं प्रदेश के आम शिक्षा मित्रों से कहना चाहता हूं कि आप सभी लोग ऐसे दक्कालों से सावधान होकर, जो लोग यह दक्काली कर रहे हैं मैं उनसे भी कहना चाहता हूं कि आप लोग अपनी आदत से अगर बाज नहीं आए तो आप लोगों को बाहरी तरह से मुंह की खानी पड़ेगी। और मुझे भी पता है कि किस तरह से आप लोग जो समर्थन के नाम पे जो राजनीति, जो षड्यंत्र आप लोग रच रहे हैं, उसकी पूरी तैयारी हमारी टीम की तरफ से की भी जा चुकी है। आप लोगों के इस षड्यंत्र को पूरी तरह से कुचलने का भी काम किया जाएगा। हाँ, कुछ लोग ऐसे हैं जो वास्तव में ईमानदारी के साथ हमारा समर्थन कर रहे हैं, मैं उनको पूरा सम्मान देता हूं। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कह तो रहे हैं कि हम आपके यज्ञ में पहली आहुति डालेंगे, तो ठीक है, मैं आपका पूरा स्वीकार करता हूं, लेकिन आपको एक निष्पक्ष आम शिक्षा मित्र की तरह ही हमको आपका समर्थन चाहिए, ना कि हमको एक राजनीतिक या नेतागिरी की तरह। इसीलिए मैं आप सभी लोगों से कहना चाहता हूं कि आप सभी लोगों का महायज्ञ में स्वागत है। प्रदेश का हर एक आम शिक्षा मित्र, चाहे वो किसी भी संगठन से इन्वॉल्व हो, आप सभी लोग अयोध्या की तैयारी कीजिए। हमारे आम शिक्षा मित्र, आप लोग बिल्कुल निश्चिंत होकर 16 अक्टूबर से होने जा रहे इस महायज्ञ में शामिल होइए और यही यज्ञ आपके भविष्य को सुरक्षित एवं संरक्षित कराने में एक महाभूमिका निभाएगा।